किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं रामलाल धाकड़ और आप देख रहे हैं Smart Agriculture यूट्यूब चैनल। यह है NRC 138 सोयाबीन का प्लॉट और यह प्लॉट हमारे किसान मित्र संजय जी पटेल का है, जिनके चैनल का लिंक भी आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। किसान भाइयों, यह NRC 138 सोयाबीन अब 80 दिनों का हो चुका है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि शुरुआत से लेकर अब तक इस सोयाबीन में कीट और रोगों का कितना अटैक हुआ है, मतलब कि पीला मोज़ेक वायरस कितना आया है, स्टेम फ्लाई का प्रभाव किस प्रकार से देखने को मिला है तथा पौधे में फुटाव किस प्रकार से हुआ है, फूल और फलियां कितनी आई हैं। तो आपको इस वीडियो में NRC 138 सोयाबीन की ए टू जेड जानकारी मिलने वाली है। तो इसके लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखिए और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो नीचे दिए गए लाल अक्षरों के सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दीजिए और उसके पास में जो घंटी का निशान आया है उसे भी ज़रूर दबा दीजिए ताकि हम जैसे नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। किसान भाइयों, अब अगर NRC 138 सोयाबीन के बारे में बात करें तो इस सोयाबीन को इंदौर सोया 138 के नाम से भी जाना जाता है और यह वैरायटी 2021 में लॉन्च की गई थी, मतलब कि यह एक लेटेस्ट वैरायटी है। तो अगर इस वैरायटी के बारे में बात करें तो इस सोयाबीन की शुरुआत से ही बहुत अच्छी ग्रोथ देखने को मिली है, जिसकी वजह से इस सोयाबीन की हाइट भी काफ़ी अच्छी हो चुकी है। इस सोयाबीन में सफ़ेद रंग के फूल आते हैं और रुएदार फली आती हैं, मतलब कि आपको फलियों पर रूहे नज़र आ जाएंगे और एक फली में तीन दाने बनते हैं। किसान भाइयों, इस वैरायटी की खासियत यह है कि इस वैरायटी में फुटाव काफ़ी अच्छा होता है, मतलब कि ब्रांचिंग बहुत ज़्यादा होती है, जिससे इस सोयाबीन में फलियां भी काफ़ी ज़्यादा आई हैं, जिन फलियों को आप वीडियो में भी देख पा रहे होंगे। किसान भाइयों, यहाँ पर देखिए फलियां कितनी अच्छी तरह से आई हैं। अब अगर 80 दिनों का हो चुका है तो इसके दाने के बारे में बात करें तो दाना भी काफ़ी अच्छी तरह से बन रहा है। और अब अगर इसमें लगने वाले रोग और कीटों के अटैक के बारे में बात करें तो इस वैरायटी में येलो मोजेक वायरस का बिल्कुल भी अटैक नहीं हुआ है। मतलब कि अगर आपके क्षेत्र में हर साल पीला मोजेक वायरस की वजह से आपके सोयाबीन की फसल ख़राब हो जाती है तो आप इस वैरायटी को लगा सकते हो। इसके अलावा यह वैरायटी स्टेम फ्लाई की भी प्रतिरोधी है, मतलब कि इस वैरायटी में स्टेम फ्लाई का भी अटैक नहीं हुआ है। और अगर इल्लियों के अटैक के बारे में बात करें तो किसान भाइयों, इस सोयाबीन की फलियां रुहेदार होती हैं, जिसकी वजह से इस सोयाबीन में इल्लियाँ भी कम लगती है। अब अगर बात करें कि यह सोयाबीन कितने दिनों में पककर तैयार हो जाती हैं और इस सोयाबीन का उत्पादन कितना निकलने का अनुमान है, तो यह सोयाबीन 90 से 92 दिनों की वैरायटी है, मतलब कि जे एस बीस चौंतीस की रिप्लेस वैरायटी आप इसे मान सकते हो।
और जिन क्षेत्रों में बारिश जल्दी चली जाती है उन क्षेत्रों के लिए ये वैरायटी एक बहुत ही अच्छी वैरायटी साबित हो सकती है। अगर बात करें कि इस वैरायटी का उत्पादन कितना निकलने का अनुमान है तो उत्पादन के बारे में अभी हम कुछ भी नहीं कह सकते हैं, क्योंकि फलियों के आधार पर हम पूरा 100% सही अनुमान नहीं लगा सकते हैं। लेकिन मोटे-मोटे तौर पर बताऊं तो 5 से 6 क्विंटल प्रति बीघा तक उत्पादन निकलने का अनुमान है। और जब इस सोयाबीन की हार्वेस्टिंग की जाएगी तब हम आपको उत्पादन के आंकड़े भी ज़रूर प्रदान करेंगे। तो इस वीडियो में हम 80 दिनों के NRC 138 सोयाबीन के बारे में बात की है। तो आपको ये वैरायटी कैसी लगी कमेंट करके अवश्य बताइए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।